थोर वाइल ख्याल चले यार तो दिखको अब मैं कुछ ऐसे डीटियल से बात करने वाला हूँ जो कि आप लोग कहा है कि मतलब हर एक बंदा भी कहे जा रहा है पब्जिमाइल बैन हो गया तो खेल क्यों रहा है पब्जिमाइल को यह कोशन बहुत जाद आ रहा था कि पब्ज पर उनको मैं मैं जब दोपहर में अइनका ट्क्ẩ का उन कर रहा है मेरे मेरे तो server connection lost हो गया तो उसका server पतान क्या लिखाता है मतलब on in your था मतलब ठीक है यह होता है Ben अब देखो एक good news आप सभी के लिए तो फटा वट से पहले तो बोलुगा इस video को बहुत जाए शेयर करो ठीक है पूरे video को फैला तो हर एक बंदे तक आपके squad member आपके squad आपके भाई जित्ती भी आपके साथ बंदे खिलते हैं उन सब के तरह मनलब वहां तक share करो जो भी मतलब PUBG lover हो उन सब के लिए यह वाल नियों सुनके बहुत अच्छा लगए को उने भी देखो है कि आभी PUBG Mobile हम जीओ से होन करते हैं तो जीओ से तो मतलब शायद login हो रहा है कि नहीं हो रहा तो मुझे आय ठीक सो नहीं हो ठीक है और गेम अगर login है तो हम on कर रहे है तो अपने टीमेट से भाई आप फिर किसी से बात ने कर पार है कोई को मैस गलिच रहा रहा है ओके तो मैने इतना माना आप तो जब बैन हुआ था तो कब हुआ था बैन दो सितंबर सेकेंड सेप्टंबर है ना ओके अब उसके बाद पब जी मॉइल को इतना टाइम क्यों दिया जा रहा है कि भाई वो अपने आपको एक प्रूफ करें कि भाई पब जी मॉइल को बैन करना चाहती है अगर गौर्मिन तो वो इस्टम डाइकली बैन कर सकती है यासे टिक टॉक को बैन क्या हो कि ये समझ लो जैसे टिक टॉक बैन वाब ऐसी पब जी मॉइल बैन हो सकते था बट नहीं पब जी मॉइल को इतना प्रूफ करने का कर मौका दिया जा रहा है तो भाई ये पर्मानेंटली बैन नहीं हो और एक चीज़ और बता दो आप सभी एक खुशी के लिए देखो अगर पर्मानेंटली अगर पब्जी मॉइल को गौर्वर्मेंट बैन नहीं कर रही होती तो ये सतर कोशन उसे वापिस नहीं बेज़ती कि भाई चलो सतर कोशन के आंसर दो या फिर तुम पब्जी मॉइल ये ऐसा कर सकते हैं जिस चीज से दिखका थी डाटा पॉलिसी कुछ कर गे थी मलब डाटा हाई लीक हो थी दूसर दिश से जाल गी अब जैसे उस टेंसेंट को छोड़ा तो अब डाटा की बात खतम और टेंसेंट को जो पैसा जाता था वो भी खतम इंडिया थी इन दो ची जो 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 पॉलिकेत कारे करनेशेप करके टेंसींट चल रहा था उसे इंडिया की मारकेटिंग के लिए पूरी तरीके से हटा दिया घाय व और थेंसेंट कोभी घोड़ा हो तुम chodzi सोमीच देखते ही पता हो प्ट अन्बढ होगा पर ठोड़ा टाइम लग्या पेशेंस रखो यार मैं दिल में थोड़ा समझे रहो ना रुके रहो थोड़ा रुको पब्जे एंड बैन होगा क्योंकि देखो अपने गवर्मेंट को क्या दिक्कती पब्जी वाल से कि भाई हमारी डाटा लीक हो रही है वो चीज़ तो हटाई दी मतलब चाइना से रिलेशन नी तो जो भी था रिलेशन वो तोड़ दिया खतम डाटा लिखका प्रॉब्लम खतम पैसे जो हमारे इंडिया से जो चाइनीज कंपनी को जारते हो भी खतम तो आप गवर्मेंट को और क्या चीज़े अब साथ भाई पब्जी वाल ने पार्टनर इसले ठोड़ना स्टार्ट कर द ज़रूर सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों से शेयर कर दो इस वीडियो और उन्हें भी पलीज कहना कि ज़रूर चाइब कर देना जरूर आप लोग हो सेगे, प्लीज यादा ज्यादा चाइब कर दो और इस वीडियोगो चै करना तो बनता है ने लिए सबको बोलना यान 2 50 की के बहुत क्लोज आप देखते हैं यार कितनी जल्दी करातो आप लोग अब आप लोगों को कहात में आप लोगों तो भाई सब कुछ हो जाएगा तो जरूर चाहें हो सब्सक्राइब करवाई देना और आप लोगों भी कर देना करना है हो तो